स्वागत है और आपका मेरे चैनल में स्वागत है और यहां और सुबह का टाम मैंने ब्लॉगिंग आस शुबह से ही स्टार्ट कर दी थी बड़ी वाली बेटी को बस स्कूल छोड़के आई एंच और कुछ नहीं और सुबह के टाइम पे सभी का चैनल सभी का कमरा फैला होता ह क्योंकि रात कामारा आप बिस्तर होता है उसको हमें समेट ना होता और चोटी बाबू मेरे साथ में ही लगी रहती। जिसके भी चोटे बाबू है उसको पीजे पीछे पीछे लगे ही रहते। cui spent time पहले उठो पहले कमरे में से बास आ यह निकालो जाड़ो जाड़ो लगा उसके बाद कुछ भी करो तो यह देखिए इसको ऐसे फोल्डिंग आपको बिछाते हुए तो कई बार दिखाया होगा मैंने उठाते हुए नहीं दिखाया है यह देखिए यह गद्दा है रुवी व जो भी कहते हैं चुपचा बैठा रहता है खेलता रहता है मैं अपना काम करती रहती हूँ यह करके मैं बनाऊंगे अपने लिए चाय और जाड़ो लगाओंगी बाद में पहले चाय करूँगी उसके बाद कुछ करूँगी तो यहाँ पर अपनी सौल ले लिए और यह चाय बनारी हूं और आप लोग भी पी लीजिए और यह थोड़े बहुत बरतन है जो कि हमने खाना खाया था उसके हैं खाना खाने के बाद बरतन नहीं दोती हूं बाद में आलास आ जाता थोड़ा सा तो वही और टिफिन इफिन बनाया उसके हैं कढ़ाई ड़ाई सुबह दो-ती मैं ही में रह गई हूं बस और कोई नहीं तो बस अपने लिए बनाना है आलू फ्राय है सबजी है सब कुछ है कुछ नहीं करना है और आज आपके साथ सुबह से स्टार्ट कर दी तब पूरा दिन अपना शेयर करने वाली और यह चोटी कढ़ाई है यह बहुत पुरानी है तो इसलिए आपको यह काली सी दिख रही होगी मेरी वड़ी वाली कढ़ाई है वो एकदम साफ रहती है यह भी साफ रहती है यह बहुत पुरानी कढ़ाई है चोटी से कढ़ाई है तो यह इसलिए ऐसी है और देखिए घर जब समेट देते हैं कितना गंदा दिखता है और आपको कितना गंदा दिख रहा था आप देखे कितना साफ दिख रहा है हर चीज सफाई मांगती है इंसान हो चा घर हो चा कोई भी हो उधर में चाय बन रही है और इधर में अपना लगी हुई हो यह देख सकते हैं और इसमें चालूँ कि चीनी और सरदियों में चाय चाय चा कि पी के और आ गई हो और बाबू के साथ खेल दी है थोड़ा बहुत उसे भी टाइम देना होता है छोटी है भी इतनी बड़ी तो है नहीं तो बस उसे थोड़ी सी देर लेके बैठी हूं और इससे मां है मां को तो बच्चे आपको लोग पता ही कितना हुआता है मैं सोच रह है तो फिर अपने कपड़े अपड़े धोलू पर नहीं सोएगी कितना भी सिलालों यह सोती नहीं है कितना भी सिलालों से नीद ही नहीं आती है पता नहीं क्यों मुझे नीद आ जाएगी पर हमारी इनको शोना मौना को नीद नहीं आती है यह देखिए कितना भी सिलालों य मकान बहुत सारे लोग पर रहते हैं मैंने भी बताया है तो उन्हीं के कपड़े हैं मेरे कपड़े नहीं है वो नहाके गई हैं तो कपड़े रखे गई हैं बताया है बहुत सारे मकान में लो रहते हैं और बाबू मेरे साथ साथ काम कराता है और अभी भी साथ में है और यहां आप जाडू से करना पड़ता है क्योंकि फिसलन है मारवल लगा हुआ है तो पहले जाडू से करो उसके वाद वाइपर मारना होता है हम लोगों को जो भी यहां काम करता है वो यह वाइपर मारता है यह देखिए मैं अपनी बेटी को स्कूल से लेकर आई वी देखिए और हम लोग जाने सब लोग कहते बाहर का नजारत दिखाओ तो गाइस क्या यह गाओं ही है कोई शिटी नहीं है और हम लोग जाने घर पर बड़ा चोटा बाला बाबु मैं घर पर छोड़के आई उसको ल बनाते रहते हैं और बताएगे आप लोग कैसे हो कैसे सर्दी है ठीक ठाक है और यहां बनाओंगी बीन्स काफी दिन की हो गई को बहुत दिन पड़ा हो गई खराब सी हो गई हो गई हम लोगों से जीतना बहुत मुस्किल बात है यह से नहीं सकते तो इसमें से अच्छी ब बीन्स की सब्ची क previous Also का अच्छी को सदीर चीज इतना हो सके इसमें ले लेना चाहिए और काम में लेना चाहिए क्योंकि पैसा लगता है को फिरी में थो ना आती है इसलिए और लेट सोने में और जगने में बहुत सुनना पड़ता था सास के साथ रहो ना उनको पता चलता है जो लोग सास के साथ नहीं कहते ना लोग कुछ नहीं पता चलता है और मेरे हजबन दे कि और फिर बात नहीं करो तो थोड़ा सा जीव लगता है तो यहाँ वीन्स की सबजी का ट्रिओ और मेरे हजबन भी खा लेंगे बस मना करते हैं खा सब लेते हैं यहाँ बीन्स की सबजी की तैयारी कर रही हूं और थोड़ी ज़्यादा मनाओं मैंने बताया था कुछ लोग ह तो उनके लिए भी हो जाए, मेरे लिए भी हो जाए और यह बस सबजी बनाओंगे और अब हम लोग बाते भी करते जाएंगे, यह आलू नए वाले आलू को फटाफट से चील लो और फटाफट से बन जाता है और इसको वींस को सुखे सुखे बनाओंगी हम लोग दोई लोग है कोई ज्यादा लोग नहीं है तो यह आलू बगएरा छील के और सबजी बनाने लग जाओंगी नॉर्मली सबका यही काम होता है और कल पर सो कमेंट आया था दी आप रात को कच्रा मत बहार निकाला करो तो आप लोग देख सक ते महां कच्रा रख दी हो सुखे निकाल लोगी बस सबजी चील के जल्दी से छोक देना और कुछ नहीं और मुझे वोइस ओवर में ना गाना डालना नहीं अच्छा लगता मुझे अपनी बात रखनी अच्छी लगती हो और आप लोग गाइस लाइक करा करो क्योंकि पर दो किजिए और वीडियो नहीं अच्छा लगत तो कोई बात नहीं है यह मैंने वींस काट ली अच्छी अच्छी लिकाल ली है और इसको काट लूगी तो ज्यादा बड़ी फैमिली तो है नहीं तो यह देखिए कितनी किती जल्दी यह बाते कर लेते थे थोड़ी वीडियो डालती हूं नहीं ज्यादा बड़ी डालती हूं नहीं छोटी डालती हूं और प्लीज वीडियो स्पीच करके मन देखा कि जी मेरा वास्टाइम कम हो जाता है वीडियो को फुल वाच किया करो और प्लीज आते ही लाइक किया करो क्योंकि लाइक में कोई पैसा नह थोड़ा सा रिफान डालूंगा और हींग से तो मैं हर रोज अपनी सबजी छोकती हूं आप लोगों को पताई है यहां पर यह दिखिए मेरत तेल हो जाएगा गराम और इसमें हींग जीरे से इसमें तड़का दे दूंगी हींग जीरे से थोड़ा पाचन के रिए अच्छी ह जाती है जिन सबको पताईए बत बताने की वाली बात नहीं है और जीरे डाल दिया और एक दम नॉर्मली तरीके से बनाओंगी और सावित मिर्ची खोटके डाली है मैंने हमारे यह खोटके बोलते हैं और लंबा लंबा मैंने प्याज डाला है यह देखिए और प्याज और मसाले टमाटर वगएरा कुछ नहीं डाला है सारा कुछ में बाद में डालोंगी और आप लोग जरू ट्राइक कीजिए सबजी बहुत अच्छी लगे लगेगी आप लोग और वीडियो हैल्फुल लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब जरूर मेरी की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे आपको सर्च ना करना पड़े इसलिए मैं कहरे हूँ नहीं तो आप बोलते हो दिया आपका नोटिफिकेशन नहीं आए तो बैल को प्रेस करोगे मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पोचेगा तो यह देखे मैंने इसको कर दिया और भड़क दूँगी कोई मसाले बगएरा कुछ नहीं डाला है और यह मसाले खतम हो गए मेरे सारे के सारे बड़े डिब्बे में मेरा स्टोर है थोड़ा बगए तो मेरा काम चल जाए और ये टमाटर थोड़ा सा ही काटा है छोटा सा ही ये डाल दूँगे अभी कोई मसाले नहीं डाले है और इसमें मेरा हो जाएगा क्योंकि सूकी सब्जी है तो इतना सा टमाटरी सही है इतना सा भी नहीं डालती पर मैं डाल दी हूँ क्योंकि सब्जी मुझे टमाटर पसंद नहीं आता है यह मसाले हैं जो कि मैंने टिबे में कर दी है पहले ही लाके रख दिया है और थैलया साइट से डालती जारी है और सुबह खटा दूँ अभी ऐसे ही रख दे रही हूं और क्योंकि मिर्ची नीचे बैटके नहीं कर सकती क्योंकि नीचे बाबू खिलता है आँख वगेरा में चली जाए मिर्ची वगेरा तो इसलिए मैं उपर ही कर रही हूं नहीं तो आपको पता है इसलिए इतनी बड़ी नहीं है जिस पे ये सारा सबजी आटा गून लो सब कुछ कर लो तो इसा नहीं होता है तो बस ये सारा मसाला डिबों में करके सबजी में मसाला डाल दूँ ये देखिए मैं ट्राइपोर्ट सबजी की तरफ कर दिया है और ये देखिए इसमें डाल दिये टमाटर रोशी में अभी आप देखना टमाटर कुगलने की जरूरत नहीं क्यों टमाटर में कुछ नहीं हो और आटा गून देखुए रोटियां आज इस बार बाद में बनाऊंगी क्योंकि कोई आ रहे हैं तो गरम गरम रोटियां बनाएंगे जब बोग आ जाएंगे तब ही रोटियां सेकूँ यहां आटा गून के रख देती हूँ और वस मेरी सबजी आप लोग देख सकते हैं साइट में बन रही है तो वस आज की वीडियो यही थी यह आटा गून के रख दूँगी और अभी खाना नहीं बनाऊंगी बाद में खाना बनाऊंगी क्योंकि फिर बाबु रोने लग जाता तो फिर काम नहीं करने देता है और सिलिप बरतन वगेरा धो के कर दिया तो यह देखिए मैंने बरतन धो दिये हैं और मेरी सबजी भी बन गई अभी बैक कैमरा भी आप लोगों को दिखा दूँगी तो यह मेरी सबजी बन गई आटा गूंद लिया है तो वीडियो को करती हम पर आप लोगों से लेती हूँ अदल विडा अगले विलॉग में मिल दूँगी और यह देखिए सबजी आप लोग देख लीजिए देखते हैं अंगले ब्लॉग में क्या लाते हैं क्या नया लेकर आती हूं कोसिश करूँगी अच्छा लेकर आओं डिफरेंट लेकर आओं अपनी तरफ से 100% कोसिश करूँगी